इंडियन क्रिकेट टीम की कप्तान विराट कोहली और बॉलिवुट की फैमस एक्ट्रस अनुष्का शर्मा इन दिनों काफी चर्चा में बनी हुई है ये दोनों ही हमेशा कपल गोल्स देते हुए नजराते हैं आज के समय में विराट कोहली और अनुष्का शर्मा बेहत खुशहाल जिन्दगी जी रहे हैं वहीं दूसरी ओर चर्चा में बने हुए हैं कि जल्ध ही ये दोनों पेरेंस बनने वाले हैं जी हाँ दोस्तों अनुष्का शर्मा प्रेगनेंट हैं और अपनी प्रेगनेंसी के चलते लगातार चर्चा में बनी हुई हैं 27 अगस्त के दिन इस प्यारे से कपल ने अपने फैंस को ये गुड नियूस दी थी कि जल्ध ही उनके घर एक नन्ना सा महमान आने वाला है 27 अगस्त के दिन विराट कोहली और अनुष्का ने बताया था कि उनका ये नन्ना सा महमान जन्वरी के महीने में आएगा वेल्ट अफसे लेकर लगाता सोशल मीडिया पर बधाया ही बधाया मिल रही है जहां एक ओर विराट कोहली और अनुष्का शर्मा अपनी लवे स्टोरी अपनी शादी शुदर जिंदीगी को लेकर चर्चा में बने रहे हैं तो वहीं दूसरी और एक वक्त ऐसा भी आया था जब दोनों की राहें अलग होती हुई नजर आई थी जहां दोस्तों जानकरी के लिए आपको बता दें कि इन दिनों विराट कोहली और अनुष्का शर्मा से जुड़े ऐसे कई किस्ते वाइरल हो रहे हैं आज के इस खास रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं उस किस्ते के बारे में जब कई दिनों तक विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की ब्रेक अप की खबरें आ रहे ही थी वहीं कुछ लोगों का कहना था कि ब्रेक अप नहीं हुआ है इस पीर से खजाये तो रिपोर्ट के मुताबिक ये भी सामने आया कि ये दोनों अपने अपने प्रोफेशन में ज्यादा बिजी हैं जिसके चलते एक दूसरे से मुलाकात भी नहीं कर पाते हैं लेकिन वहीं दूसरी और उन अववाहों के बीच अनुश्का शर्मा ने खुद इस बात का खुलासा किया अनुश्का शर्मा ने अपने एक इंटरव्यू में हैरान कर देने वाला स्टेटमेंट दिया था जिससे साफ सौर पर जाहर होता हुँ नजर आया कि अनुश्का और विराट के रिस्ते में कुछ ठीक नहीं चल रहा है अनुश्का ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि विराट से उनका कोई भी पैच अप नहीं हुआ है और ना ही आगे होने की कोई गुझाईश है रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी सामने आया कि अनुश्का ने ये तक कहा था कि वह अकेले रहना चाहती है और उनका पैच अप करने का कोई भी इरादा नहीं है साथ ही साथ ये भी सामने आया कि वहे विराट पर विश्वास नहीं कर सकती हैं क्योंकि उन्हें डर है कि कहीं विराट फिर से उनका दिल न तोर दे और इस तरीके से अनुष्का शर्मा को लेकर ये बड़ी खबर सामने आई थी जानकरी के लिए आपको बता दें कि उन दिनों अनुश्का शर्मा अपनी फिल्म सुल्तान की शूटिंग में बिजी थी तो वहीं दूसरी और विराट कोहली भी अपने प्रोफेशन में बिजी थे लेकिन दौनों बिजी होने के चलती एक दूसरे से मुलाकात नहीं कर पाए थे वहीं दूसरी और उस दौरान अनुश्का और विराट से चोड़ी हुई कई बड़ी खबरे भी सामने आई थी जिनने देखने के बाद साफ तोर पर जाहिर हुआ था कि दौनों के भी सब कुछ ठीक है लेकिन आज के समय में देखा जाए तो विराट और अनुश्का अपनी शादी शुदर जिल्दिगी में बेहत खुश है साल 2017 में इस प्यारे सी कपल ने कुपचुप तरीके से शादी रचाली थी और अब जल्द ही पेरेंस बनने जा रहे हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देख से रिए नेक्स्ट नाइन न्यूज